तो Adobe Premiere Pro में आपने ये तो problem देखा होगा, सब के साथ हो रहा है, यहां पर कुछ error दिखा रहा है कि render timing के हिसाब से आपका 4 minutes 16 seconds पे जो effect आपने use किया है, वो effect आपको delete करना पड़ेगा, तभी जाके इसका export होगा, इसको यहां से मैं, जो effect है, इसका जो effect है, यहां से मैं delete कर देत हूँ, और मुझे जो भी effect यहां से delete करना है, सिर्फ उसको select कर लेता हूँ, बाकी सब यहां से यह कर लेता हूँ, और इसको कर देता हूँ, जैसी मैं okay करता हूँ, effect हट जाता है, effect जो हट जाता है, और यहां पर मेरा exporting जो हो complete हो जाता है, तो आपको भी ऐसा problem आया है, जहां पर आपका exporting जाके रुप जाए, तो आपको चेक करना है, वहां पर एक timing में इंशेर रहेगा, वो timing से जाके effect अबर, वो timing पर जाके आपका effect अब delete करते हो, तो आपका exporting easily हो जाएगा, तो आप देख सकते हैं, यहां पर almost almost मेरा export है, complete होने को आया है, सिर्फ 12 सेकेंड बचा है Thank you for watching, ऐसे और वीडियो के लिए like कीजे, comment कीजे, follow कीजे, इस वीडियो को जाए से जदा share कीजे